हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Astha computer foundation में। फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा कि एक्सेल में आप table कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, मिनटों में table कैसे बना सकते हैं, टू से लेके ट्वेंटी तक या टू से लेके टेन तक table आप कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको एक्सेल ओपन करना होगा। तो मान लीजिए मैंने अपना एक्सेल ओपन कर लिया है और हम यहाँ पे एक table इंसर्ट करने जा रहे हैं और किस तरह इंसर्ट करेंगे ये आप लोग देखिए। तो सबसे पहले करना क्या है फ्रेंड्स, ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि ए वाले कॉलम में आपको कभी भी कुछ भी नहीं लिखना है, यानी ए वाले कॉलम को आपको ब्लैंक रखना है। बाकी आप बी से, सी से, डी से किसी भी कॉलम से आप लिख सकते हैं। तो सबसे पहले मान लीजिए आपको लिखना क्या होगा ये भी बताते हैं। सबसे पहले आपको ज़ीरो लिखना होगा। मान लीजिए हमने यहाँ पे ज़ीरो टाइप किया, ज़ीरो लिखना है। इसके बाद आपको वन नहीं लिखना है फ्रेंड्स, आपको लिखना है टू। यहाँ से टू टाइप कर दिया, three four five six seven eight nine and ten, इस तरह टाइप कर दिया टेन तक। और इसके बाद यहाँ पे हम फिर लिखते हैं आगे टू थ्री, ये थ्री टाइप कर दिया, four five six seven eight nine ten. इसके बाद फ्रेंड्स आपको table जहाँ तक की लिखनी हो eleven twelve thirteen fourteen fifteen, यानी आपको अगर ट्वेंटी तक चाहिए तो आप ट्वेंटी तक नंबर टाइप कर दीजिए। मान लीजिए हम आपको केवल टू से लेकर टेन तक table ही इंसर्ट करना बता रहे हैं, आप लोग ट्वेंटी तक भी इसी तरह इंसर्ट करके table create कर सकते हैं। करना क्या है, आपको सिंपली ज़ीरो पे जाना है। जहाँ पे आपका ज़ीरो लिखा है वहाँ पे एक फार्मूला आपको इंसर्ट करना होगा। सबसे पहले आप कीबोर्ड से इक्वल टू यानी बराबर की प्रेस करिए और यहाँ पे आपको लिखना सिंपली ए वन, इसके बाद मल्टीप्लाई लगाना है अपना निशान मल्टीप्लाई का, यानी स्टार यूज कर सकते हैं मल्टीप्लाई के लिए, और ए टू, यही फार्मूला इंसर्ट करना है। हमेशा यही फार्मूला ही इंसर्ट किया जाएगा table लाने के लिए फ्रेंड्स, और आपको इंटर कर देना है। इसके बाद आपको उतनी एरिया पूरी सेलेक्ट करनी है जितने में आपका डेटा भरा हुआ है, एक्स्ट्रा नहीं सेलेक्ट करना है, ये आपको लोगों को ध्यान रखना है। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको जाना है डाटा में, डाटा टाइप आपके सामने दिखाई पड़े, इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपको सेलेक्ट करना है what if analysis में जाने के बाद आपको नीचे देखिए लिखा हुआ है डाटा table, इस पर क्लिक कर दीजिए और जहाँ पे लिखा है रो इनपुट सेल, यहाँ पे आपको लिखना है सिंपली ए वन। इसके बाद आप माउस से क्लिक करके भी आ सकते हैं या फिर आपको टैब की प्रेस करनी है। एक बार आप टैब की प्रेस करिए, आप नीचे कॉलम इनपुट सेल में आ जाएंगे और यहाँ पे आपको लिख देना सिंपली ए टू और एंटर कर दीजिए या ओके कर दीजिए। जैसे ही ओके करेंगे देखिए आपकी table इंसर्ट हो गई ऑटोमेटिक। अब ये table हमारी आ गई है। इसको हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं, इस तरह भी पढ़ सकते हैं और हम ऐसे भी इसको पढ़ सकते हैं। तो ये table ऑटोमेटिक देखिए मिनटों में बन गई। अब इसमें आपको बॉर्डर लगाना है, इसके नई table को फॉर्मेटिंग करना है तो आपको होम में जाना होगा और यहाँ से आप ले लीजिए ऑल बॉर्डर।
ऑल बॉर्डर ले लिया। इसके बाद आपको सेंटर लगा देना है। अब हम ये देख रहे हैं फ्रेंड्स कि इसमें के जो कॉलम है वो काफ़ी चौड़े बने हैं, यानी कॉलम की विड्थ जो है वो ज़्यादा है, तो हमको कॉलम की विड्थ कम करनी है। तो आपको करना क्या है, आप फॉर्मेट पे जाइए और कॉलम पे, कॉलम विड्थ पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए ऑलरेडी पहले से जो कॉलम की विड्थ है वो है 8.43। हम यहाँ से इसको डिलीट करते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं 5 एंड कर देते हैं ओके। देखिए कॉलम की विड्थ ऑटोमेटिक कम हो गई। इसके बाद आपको फॉर्मेटिंग करनी है इसकी, जैसे बोल्ड कर दिया और बोल्ड कर दिया, देखिए मोटे हो गए सारे अंक हमारे। अब इसमें कलर फिल करना है तो आपको क्या करना है, होम में यानी Home tab को सेलेक्ट करना है और आपको जाना है कंडीशनल फॉर्मेटिंग। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाने के बाद आपको आना है डाटाबेस में और यहाँ पे डाटा बार्स में जाने के बाद आपको यहाँ से कोई भी कलर आप फिल कर लीजिए, अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर आप चूज़ कर सकते हैं, यहाँ से लीजिए या फिर आप चले आइए नीचे, इसमें से कोई भी कलर ले लीजिए, यानी जैसा आपको पसंद हो, यानी कोई भी कलर आप लेने के बाद ओके कर दीजिए, आपका अप्लाई हो जाएगा। या फिर आप आइकन सेट्स लिखा है इस पे से ले लीजिए कोई भी, ये देखिए कोई भी कलर आप लगा सकते हैं। मान लीजिए मैंने एक कलर इसमें से ले लिया, ये ये देखिए ले लिया, देखिए table में फॉर्मेटिंग लग गई। तो इस तरह table बना सकते हैं आप। टू से ट्वेंटी तक बनाइए, फोर्टी तक, फिफ्टी तक, यानी जितनी table आपको बनाना है उस हिसाब से आपको टाइप करना। बस या ये आपको ध्यान रखना है कि एक आप चाहे तो हॉरिजॉन्टल में जीरो से टू, जीरो से लेकर के टेन तक लिख लीजिए, या फिर आप इधर से जीरो से टेन तक लिख लीजिए। उसके बाद एक तरफ आपको जीरो से टेन तक लिखना है, दूसरी तरफ आपको table लिखना है कि आपको table कहाँ तक की इंसर्ट करनी है, वो सारे अंक लिखने हैं। बस इस तरह आप table बना सकते हैं मिनटों में। तो फ्रेंड्स ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिल सके। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।